फिर से एक बार आप सबका स्वागत है। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं beely एप्लीकेशन क्या है और beely एप्लीकेशन को किस तरह से यूज किया जाता है। beely एप्लीकेशन में आप खुद का स्टेटस क्रिएट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं beely एप्लीकेशन को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा beely, हम इसे सर्च कर लेंगे। इस एप्लीकेशन का लोगो आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। सबसे पहले आपको इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर अलाउ में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आपको लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप अलग-अलग लैंग्वेज आपको दिखाई देगा, तो यहाँ पर से आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। आप कोई सा भी लैंग्वेज यहाँ पर चूज कर सकते हैं। तो अभी हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अलग-अलग ट्रेंडिंग पॉपुलर सॉन्ग आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप कोई सा भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये वाला हम सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अलग-अलग स्टाइल मिल जाएगा। आप कोई सा भी स्टाइल यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको गैलरी का ऑप्शन मिलेगा। आप अपने गैलरी में से कोई इमेज ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पर अपने गैलरी में से कोई इमेज ऐड कर लेते हैं। उसके बाद आप इसे क्रॉप करना चाहते हैं तो क्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद क्रॉप करने के बाद आपको डन में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको लिरिक्स पोजीशन आपको यहाँ पर मिलेगा, तो आप इसे सेंटर में कर सकते हैं, बॉटम में कर सकते हैं इस तरह से। और आप इसे ऑप्टिसिटी यहाँ पर सेट करना चाहते हैं तो इस तरह से कम या ज़्यादा ऑप्टिसिटी कर सकते हैं। ग्रे स्केल आप यहाँ पर से कम या ज़्यादा सेट कर सकते हैं। यहाँ पर गैलरी में से कोई इमेज ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्क्रीन रेशियो मिल जाएगा, आप यहाँ पर से स्क्रीन रेशियो सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टेक्स्ट स्टाइल मिल जाएगा, आप यहाँ पर से इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको लिरिक्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर से आप लिरिक्स डाउनलोड करके उसे ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको यूजर टैग का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप टैग लगा सकते हैं। इस तरह से कुछ भी टैग आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको डन में क्लिक कर देना है। उसके बाद जब आपका यहाँ पर एडिटिंग कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर सेव में आपको क्लिक कर देना है। उससे पहले यहाँ पर क्वालिटी का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप वीडियो क्वालिटी कितना रखना चाहते हैं, फुल एचडी है, स्टैंडर्ड है, तो यहाँ पर से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद आपको सेव में क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं रिमूव वाटरमार्क, तो जो इस एप्लीकेशन का वाटरमार्क है उसे आप रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऐड देखना होगा। उसके बाद आप यहाँ पर से वाटरमार्क रिमूव कर सकते हैं। तो अभी हम इसे कंटिन्यू कर देते हैं। अब यहाँ पर हमारा स्टेटस कंप्लीट हो चुका है। अब इसे शेयर करना चाहते हैं व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। इस तरह से आप बेली एप्लीकेशन में खुद का स्टेटस क्रिएट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.